महरास्ट में फिर गहराया सियासी संकट अजित पवार गायब अटकले हुई शुट कहा जा रहा था कि अजित ने शुकरवार और शनिवार के पुने में होने वाले सभी कारिक्रम रद कर दिये थे इसके अलावा कयास लगाय जा रहे थे कि वहां NCP के कुछ विधायों के साथ संपरक से बहार हो गए है खैर रब महरास्ट की राजनीती से बड़ा संकट तलता हुआ नजर आ रहा है खबर है कि कथित तोर पर गायब हुए रास्तवादी कांग्रेस पार्टी के नेता और शरत पवार के भतीजे अजित पवार के वापसी हो गई है उन्होंने जानकारी दी है कि तविट ठीक नहीं होने के चलते वहां आराम कर रहे थे सल्मान खान पर फट पड़ा भारतिये क्रिकेटर जमकर लतारा कहा हमारे कल्चर का हुआ अपमान दरसल बालिवोड सुपरिस्तार सल्मान खान अपनी आने वाले फिल्म किसी का भाई किसी की जान के नए गाने या अंतामा को लेकर विवादों में आ गए है भारत के पूर्वी क्रिकेटर लक्षमन सिव रामकरिशनन ने सोशल मीडिया पर अपनी नाराजगी जाहर करते हुए कहा कि उन्होंने साउथ इंडियन कल्चर का अपमान किया है महंगाई से बड़ी राहा दिल्ली में सी एंजी और पाइप रसोई गेस की कीमतों में 6 रुपे तक की कमी सरकार ने दिल्ली वासियों को बड़ी राहत दी है दिल्ली में CNGO और पाइप से घर तक पहचाई जाने वाली रसोई गेस की कीमतों में 6 रुपे तक की कटोती की गई है दो साल में पहली ऐसी राहत दी गई मालूम हो कि सरकार ने एक दिन पहले ही प्राकृतिक गेस और कीमतों के निर्धारन करने का नया फॉर्मूला लागू किया था इस फैसले के बाद ही दिल्ली में CNG और PNG की कीमतें में कमी आई है अब रास्टी रासधानी शेत्रों में CNG के कीमत 79.56 रुपे प्रती किलोग्राम से कम होकर 73.59 रुपे प्रती किलोग्राम हो गई है आईफोन यूजर्स के लिए बड़ी खुशकबरी रोल आउट हुआ iOS 16.4.1 अपडेट अब नहीं आएगी ये प्रॉब्लम्स एपल यूजर्स के लिए बड़ी खबर है कमपनी समय समय पर अपने यूजर्स के लिए नए-नए अपडेट जारी करती रहती है इसी क्रम में कमपनी ने अपने आईफोन यूजर्स के लिए iOS 16.4.1 रोल आउट कर दिया है इसके अलावा एपल ने iPad यूजर्स के लिए भी iPad OS 16.4.1 अपडेट जारी कर दिया है इस अपडेट को आप सैटिंग में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं एपल के ने अपडेट रोल आउट होन के बाद यूजर्स की iOS Surface Accelerator से जुड़ी परिशानिया दूर हो जाएंगे इसके रावा नया अपडेट Voice Assistant Siri के कुछ मामलों में जवाब न देने की समझ्या को भी हल करता है इस अपडेट का फाइदा iPhone 8 और इसके बाद वाले मॉडल्स की यूजर्स उठा सकते हैं फ्लिप कार्ड पर बंपर सेल 92 रुपए डेली खर्ची पर मिल रहा iPhone 14 जानिये इस वीडियो में आगे विस्तार से फ्लिप कार्ड पर चल रही मॉबाइल बंजर सेल 10 अप्रिल तक चलेगी जिसमें आप एक्सचेंज आफर, नो कोस्ट, EMI और फ्लिप कार्ड पे लेटर का फायदा उठा सकते हैं वहीं iPhone 14 पर भी आकैशक आफर मिल रहे हैं इस स्मार्टफोन को आप 92 रुपए डेली के खर्च पर खरीद सकते हैं इस स्मार्टफोन 70,999 रुपए की सुरुवाती कीमत पर मिल रहा है लेकिन आप इसे 46,999 रुपए में खरीद सकते हैं इस कीमत पर फोन के मन्थली EMI 3,000 रुपए से भी कम हो जाती है आफर के मताबिक सभी डिसकाउंट के बाद ये स्मार्टफोन 20,999 रुपए मन्थली EMI पर मिलेगा अनीर एंटिनी के बाद सशी धरूर भी कर सकते हैं विजेपी जॉइन दोहजार चोबिस से पहले बिजेपी की रखशनी सियासी रणनीती से कॉंग्रिस में मचेगी खलबली अस्तित्व को बचाने के लिए बस्मा सुप्रीमो मायवती बड़े मुस्लिम नेता आजम खान को अपनी तरफ खीशने की कोशिश कर सकती है खेत में दोस्त करते रहे गेंग रेप बाहर पती देता रहा पहरेदारी पतनी की शिकायत पर 11 लोगों पर F.I.R. दर्ज मुराबदा बाद में पतनी ने पती पर दोस्तों से गेंग रेप करवाने का आरोप लगाया है पतनी ने कहा कि पती उसको इलाज के लिए ले गया था और रास्ते में नशीला पदार्थ पिला कर दोस्तों से गेंग रेप करवाया तेज प्रताप यादो से वारानासी के होटल में बदसलूकी सामान के साथ बाहर निकाला जानिये क्या है मामला विस्तार से लालू के बेटे और बिहार सरकार के मंत्री तेज प्रताप यादो के साथ वारानासी बदसलूकी का मामला सामले आया है होटल प्रबंधन ने तेज प्रताप को सामान सहीद बाहर का रास्ता दिखा दिया है इसके बाद बवाल मच गया है इस संबंद में डिस्टी पी कासी बनारस ने बताया कि होटल प्रबंधन के मुताबिक दोनों कमरे ऑनलाइन किसी अन्य ने बुक किये थे जबकि मंतरी एवं उनके लोगों ने यह कमरा बिना बुक करा ही अपना सामान रग दिया था इसी कारण उनका सामान निकलवाया गया है बिना बुकिंग के ही मंतरी एवं अन्य के सामान के से होटल में रखे गए इस संबंद में चानबिन कराई जा रही है महबूबा मुफ्ती के बेटी को मिला सिर्फ एक ही देश का पासपोर्ट जराई जताई नाराजगी जमू कश्मीर के पुर्व मुख मंतरी महबूबा मुफ्ती के बेटी इलतिजा मुफ्ती ने एक देश विसेश के लिए पासपोर्ट जरी करने को लेकर भारती जाच एजेंसी CID की आलोशना की है खबरों के मुताबिक इलतिजा मुफ्ती को सिर्फ एक देश की यात्रा के लिए पासपोर्ट जारी किया गया है इस पासपोर्ट के आधार पर वो उच्च सिक्षा के लिए सिर्फ UAE जा सकती है इलतिजा ने इसके लिए क्रिमिनल इन्वेस्टिकेशन डिपार्टमेंट के आलोचना की है और उसकी तुलना नाजियों से की है विपक्ष के निसाने पर क्यों रहते हैं अडानी अंबाने शरत पवार ने सुनाई टाटा बिर्ला की सियासी कहानी अडानी समुग और इडनबर्ग रिपोर्ट पर जाच के मांग से रास्टवादी कॉंग्रेस पार्टी प्रमुख सरत पवार ने खुद को दूर कर लिया है साथ ही उन्होंने कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी के देश के बड़े कारूबारी घरानों को निशाना बनाने के बात पर भी असहमती जताई है खास बात ये है कि इंटर्व्यू के दोरान पवार ने साफ किया है कि इस तरह के सियांसी पैतरे नए नहीं है और पहले भी राजनीतिक दल कारोबारी समूहों को घेरते रहे हैं राकपर प्रमुख ने कहा आज अंबानी ने पैट्रो केमिकल सेक्टर में योगदान दिया है क्या देश को इसकी जरुरत नहीं थी बिजली के शेत्रों में अडानी ने योगदान दिया है क्या देश को बिजली नहीं चाहिए ये लोग हैं जो एसे जिम्मेदारिया उठा नाम पर काम करते हैं अगर उन्होंने कुछ गलत किया है तो आप हमला करें लेकिन उन्होंने यहां इंफरस्ट्रक्चर बनाया है उनकी आलोशना मुझे उचित नहीं लगती सत्ता में आये तो राहुल गांदी को सजा सुनाने वाले जज़ की जीब काट देंगे कॉंग्रेस नेता की धंकी तमील नाडो में कॉंग्रेस के एक नेता ने पार्टी के सत्ता में आने पर राहुल गांदी को दो साल कैद की सजा सुनाने वाले जज़ की जीब काटने की धंकी दी है कांग्रेस नेता ने बयान में कहा कि 2019 के अपरादिक मान हानी मामले में राहुल गांदी को जिस जज ने दो साल की जेल की सजा सुनाए उनकी जीप काट ली जाएगे उनके खिलाफ उनकी टुपड़ी को लेकर मामला दर्ज किया गया मुस्लिम रास्ट एको तुर्की एरान ने मिलाया हाँ इसराइल के खिलाफ हुई बात